हाई गाईज आप सभी का स्वावेट है हमारे चैनल अमेजिंग गैजेट्स में और आज हम आपके लिए लेकर आए अमेजिंग किचन गैजेट्स जो आपके किचन के कामों को और भी ज़्यादा असान पनाएगा तो आप सब्सक्राइब बड़न क्लिक कर लो और साथ बेल आ इससे अपने समय को बचा सकते हैं और अपनी कारेशंतों को बढ़ा सकते हैं इससे आपका ज्यादा समय भी नहीं लगता है इसका निर्वान स्टेल से किया जाता है जो इसे अधिक टिकाव बनाता है यह आसानी से साफ होता है और आप इससे आसानी से स्टोर कर सकते हैं थ canvas फिलर ये एक बहुत यूगी यूग युग कराना क्योंकि ये आपके समय और मेरत बचाता है इससे आप अपनी सब्जिया या फ्लो आसानी से चिल सकते हैं और आपनी ऑंगली को कटने से बचा सकते हैं यह आमदार पस टेल स्टील से स्क्राइन में इसाप कर के लिए लेड़ के साथ जुड़ा होता है इसे आप उपने खाने मेँ आसानी शेपरेट लेशाट सब्हार कर और स्वास्त खाने का अनद करतेJean सब्यूसर गए exercise बॉर्टल बाटल जो तेल को बीना किसी यून के निकालने में मदद करता है इस dispenser के spout में छिद्र होता है जो तेल को सही मातरा में निकालने के लिए बनाया गया हो इस छिद्र में एक slider होता है जो आसानी से तेल को निकाल ले और बंद करने में मदद करता है यह बॉडल तेल आपको सरफ सोप dispenser के बटन को दबाना ओता है और साफ करना शोरू करना होता है एक स्टीमट्र्य ये विगल्ब है जो अंडे को स्वच तरीके से उबालने में मदद करता है ये बैतरीं विगल्ब है जो बहत् लंबे समय चलता है इस ट्रे के अंदर एक स्टेनलिस की बडल हो प्लास्टिक से बना होता है और इसमें एक खुली चाकू लगी होती है इस चाकू के आधार पर आप फल और सब्जियों को बहुत आसानी से विविन तरीकों में काट सकते हैं जैसे फ्रेश सैलेड, प्रिंच फ्राइस, चिप्स और इत्यादी इस उपकरन के साहता से आप अशेस, बाल और धूल को रोकने में मदद करता है यह उपकरन स्टेनलिस टील, प्लास्टिक और रबर से बना होता है और इसकी अलावा इसकी अुपकरन बहुत ही सरल होता है और सिंग ये इसंद्रेन में स्तापित करना भी बहुत आसान होता है मेट टेंडराइजर टूट इसको प्योग मांस को स्लाइस करने चॉपिंग करने क्यूबिंग करने और मिंस करने जैसे कामों के लिए किया जाता है वोल्डिंग क्लीनिंग ब्रश इसे सपाई के कामों के लिए उप्योग किया जाता है इस उपकरन में दो बाग होते हैं एक है और अन्य मजबूत सामगरी से बना होता है इसमें अलग-अलग आकारों में स्लोट होता है जिनमें बर्तनों को रखा जा सकता है यह उपकरन अलग-अलग आकार के बर्तनों के लिए अनुभूल होता है जिससे आपको अधिक स्थान और आसानी से सुखाने की सोईदा मिलती है इस रैक को आमतर पर रसोई, भोजनाल या बार के लिए उप्योग किया जाता है पूरी प्रेसमेकर, इसका उप्योग बेसन को गोल इसे आसानी से फ्रिज के अंदर रखा जा सकते हैं और अंड़ो को संग्रक्षित रखने भी मदद करता है ये बॉक्स आमतर पर छोटे आगार के होते हैं और इसे फ्रिज के अंदर रखना बहुत असान होता है ओल स्टेनर पॉट ये एक ऐसा बरतन जो खाने के तेल को छानने के लिए इस्तमाल किया जाता है ये बरतन एक लंबी दास्था वाले बरतन की तरह दिखता है जिसमें तेल को छानने के लिए छिद्र होते है ये बरतन आमतर पोस्टेल स्टील से बने होते है और इसके बारी बाग में उंडी होती है, जो इसे खोलने और बंद करने के लिए स्तमाल की जाती है Silicon Doe Maker Matte, ये मैट एक अतिरिक नॉन स्लिप सतय के साथ आता है, जो इसे स्तमाल करने के दौरान स्तिर रखता है इसमें एक नॉन टॉक्सिक सिलिकन शामिल होता है, जो इसे सुरक्षित बनाता है ये मैट खाद बनाने के लिए विशेस रूपसर डो के लिए डिजाइन किया गया है इसमें खाद गूचो को रोल करने और काटने के लिए लाइनों का एक निर्देशिका होता है इससे आप अपने खाद गोगों इच्छित आकार और आकरिती में आसानी से रोल कर सकते है और इसे साब करना भी बहुत आसान होता है स्टेनले स्टील आटोमेटिक डो मेकर मशीन ये मशीन स्टेनले स्टील से बनी होती है जो इसे ताकतवर और टिकाओ बनाता है और आपको अपने खाद्दो को आटोमाटिकली मिलाने और पेस्ट करनी की सुईधा प्रदान करता है इसमें एक मोटर होता है जो खाद को सोचलीत रुप से मिलाता है इसमें एक कैपसिलि डिस्क सामिल होता है जिससे आप अपनी खाद्दे की महत्रों को नियंतरित कर सकते हैं इस मशीन को व्योग अत्यादिक सरल होता है आपको बस अपनी खाद्दे को मशीन में डालना होगा और बागी एक अपने आप करेगी इसमें डोगो सौचली तरुप से घूटने की शमता होती है जिससे आप अपनी डोगो जल्दी और आसानी से बना सकते हैं वैक्यूम सिलर मशीन इसे खाद्दे और अन्य सामगरी को वैक्यूम पैक करने के लिए प्योग किया जाता है इसके द्वारक खाद्दे सामगरी को वैक्यूम प्रकार के बैक्टेरिया और अन्य किटानों से बचाये जा सकते हैं और आप भोजन को अलंबे समय तक ताजगी और स्वाद में बनाये रख सकते हैं रोटेटिंग फोल्डिंग ओप यह एक ऐसा ओग है जो घोमता है और इन्हें आसानी से फोल्डिक या जा सकता है ताकि आप उन्हें आसानी से संग्रहित कर सके ये बैक एक छोपी जूली की तरह होती है जिसमें आप प्लास्टिक weighing-on को रख सकते है इसका उप्योग करना बहुत आसान होता है आप इसे अपने घर के किसी भी कोने में या अपनी किजिन में या फिर बात्रूं में रख सकते है यह आपके घर को साफ और सुतरा रखने में मदद करता है Electric Wine Opener यह एक बढ़िया टूल है जो wine bottles को आसानी से कुलने में मदद करता है यह उपकरन बैटरी द्वारा चलता है जो एक बटन क्लिक करने पर सुरू होता है इससे आसानी से wine bottle के टॉप पर रखकर बोटल को खोला जाता है और अब आपको किसी भी शार्प आपजेक्ट जैसे की कुंडी या कॉक्स कुरू की जरूरत नहीं इसके साथ ही यह उपकरन एक शांदर वाइन की भी होता है जिससे आप अपने प्रेजेनों को दे सकते हैं